नमस्कार। भोजन करने की क्या विधि होनी चाहिए? पहला तो आपने ये ध्यान रखना है कि भोजन करते समय क्रोध नहीं करना चाहिए, किसी तरह का ईर्ष्या इसमें नहीं रहना चाहिए किसी के भी प्रति। महिलाओं को खास तौर पे कहना चाहूँगा कि बच्चों को या अपने घर वाले को जब खाना देते हैं, घर के अन्य सदस्यों को भी जब खाना देते हैं तो उस समय बात नहीं करनी चाहिए। कोई ऐसा विचार उनके दिमाग में नहीं आना चाहिए या नहीं डालना चाहिए जिससे कि उनका दिमाग तनाव युक्त हो सके और खाना गलत ढंग से खाया जाए और उसका पाचन अच्छे से ना हो सके। खाना खाते समय टीवी नहीं देखना चाहिए, खाना खाते समय बोलना नहीं चाहिए, खाना खाते समय टेंशन नहीं रखनी चाहिए। भोजन करते समय ऊपर वाले का शुक्रिया अदा करना चाहिए कि आपने मुझे इस भोजन के लायक समझा। उस भोजन से जो भी आगे आया उसे घृणा नहीं करनी चाहिए कि मुझे पसंद नहीं है, मैं ये ना खाऊं। प्रसन्न चित्त से खाना खाना चाहिए, क्योंकि जो कहते हैं ना, बड़े-बड़े वैज्ञानिकों ने भी ये पूरा सिद्ध कर दिया है कि अगर हम खाना खाते समय टेंशन रखते हैं, जल्दबाजी रखते हैं, गुस्सा करते हैं तो खाना पचता नहीं है, gas बन जाता है, एसिड बन जाता है और वही यहाँ पे आके दिल पे, दिमाग पे आके जमा हो जाता है, जिससे तरह-तरह के विकार उत्पन्न हो जाते हैं। भोजन बनाते समय, भोजन करते समय और भोजन करने से पहले अपने हाथों को, मुंह को, पैरों को अच्छे से धो के उसके बाद प्रसन्न चित्त से ढीले कपड़े डाल के अपना आराम से, अगर मान लीजिए आप कहेंगे कि जी हाँ हम ऑफिस में रहते हैं तो ढीले कपड़े, कुछ नहीं, जैसे आप हैं बस थोड़ा सा खुश मिजाज से, क्योंकि पब्लिक डीलिंग करना बहुत मुश्किल काम होता है। पब्लिक बहुत ज़्यादा अपने अपने क्वेश्चन को प्रकट करती है, जिससे क्या होता है तनाव बहुत उत्पन्न हो जाता है और तनाव की दवाइयाँ खानी पड़ती है। ठीक कह रहे हैं आप, मानता हूँ आपकी बात, मगर थोड़ा समय जो आपको भोजन का मिला है ना, जो भी मिला है, उसको बिल्कुल आनंदपूर्वक फ़ोन को अपना साइलेंट मोड पे रखें और आराम से उस समय खाना खाएं और बिल्कुल तनाव मुक्त होके, कहते हैं बड़े बुजुर्गों ने कहा कि उसको टुकड़े कर कर के रख देना चाहिए, एक टुकड़ा खा के अच्छे से चुगाली कर कर के अच्छे से खाना चाहिए ताकि वो उसका आधे से ज़्यादा पाचन आपका मुंह में ही हो जाए और फिर लार के साथ वो नीचे जाए और वो पूरी तरह से जल्दी से जल्दी आपके शरीर में ऊर्जा बन के आपको निरोग बनाए। कई लोग, मैंने पहले भी एक वीडियो में बोला है, कई लोग क्या करते हैं कि खाना खाया चल मेरे भाई, खाना खाया चल मेरे भाई, खाना खाया चल मेरे भाई, ऐसा नहीं करना चाहिए। चबा के खाना चाहिए, क्योंकि पेट में ना कहीं दांत नहीं होते हैं, आंत होती है। आंत, आंत क्या करेगी, थोड़ा नीचे सरका देगी, फिर थोड़ा नीचे सरका देगी, फिर थोड़ा नीचे सरका देगी, वहीं थोड़ा सा मथेगी और वहीं पे क्या होगा कि थोड़ा सा रस मिलेगा और पाचन होगा। मगर मेन पाचन तो यहीं पे होता है ना, इसलिए खाने को चबा चबा के खाना चाहिए। बहुत से लोग कहते हैं जी अंदर की मशीनरी हमारी अच्छी होनी चाहिए। मशीनरी <laughs> अंदर नहीं हुआ करती है, अंदर तो अंग हुआ करते हैं। जो भी आप खाएंगे अच्छे से चबा के खाएंगे, वो उसको आधा पाचन यहाँ होगा, आधा पाचन आगे पेट में होगा, तभी आपके शरीर में खाया पिया लगेगा, वरना आपको खाया पिया नहीं लगेगा। अगर आप खाना चबा चबा के खाएंगे ना तो ब्रीक हो जाएगा, ब्रीक के साथ लार भी जाएगी अंदर, जो अंदर रस मिक्स होके जाएंगे तो खाना जल्दी पचेगा, और जितना ब्रीक खाना अंदर जाएगा उतनी जल्दी आपके शरीर में खाया पिया भी लगेगा और आंतड़ियों पे या आपके अंदरूनी अंगों पे और ताकत मिलेगी, उस तक जल्दी से जल्दी पोषक तत्व पहुंचेंगे और आप बहुत अपने आप को अच्छा महसूस करेंगे। और जितना खाना चबाते हैं ना तभी उसका स्वाद भी आता है, वरना तो ज़्यादा स्वाद नहीं, बस उसका जो भी ऊपर का स्वाद होता है वही हमें महसूस होता है, अंदरूनी स्वाद और ताकत तो हमें महसूस ही नहीं होती है। ज़्यादा चबाने से भी कहते हैं हमारा मस्तिष्क ज़्यादा विकास करता है, याददाश्त शक्ति बढ़ती है, नसों में तरल पदार्थ बढ़ता है, टेंशन की शिकायत दूर होती है, अनिद्रा की शिकायत दूर होती है, डिप्रेशन वगैरह नहीं होता है। इसीलिए कोशिश करें ज़्यादा से ज़्यादा चबा कर खाएं। कई लोगों को देखता हूँ कि खाना चबाते हैं और साथ में पानी पीते हैं और खाने को निगल लेते हैं, तो उसमें भी खाने का स्वाद नहीं आ पाता। आप कभी नोटिस करना, खाने को चबा के आप लोगे ना तो उसके अंदर से लास्ट में एक मिठास उत्पन्न होएगी, वो आपको बहुत अच्छा महसूस होगा कि हाँ आज मैंने खाना खाया है। खाने को टाइम समझ के, काम समझ के मत खाएं, क्योंकि कई लोग काम समझ के, वेस्ट समझ के खा लेते हैं, फटाफट खा खा जल्दी ये काम करना है, फटाफट ये काम करना है, तो उससे क्या होता है कि खाना पचता भी नहीं और तरह तरह के रोग उत्पन्न कर देता है। खाना जब खा लें उसके बाद क्या करें, मुंह में पानी डाल के अच्छे से उंगली से ही अच्छे से साफ कर लें और कुल्ला करके फेंक दे। हो सके तो गरारा भी करे। इससे क्या होता है, दांत के, मसूड़ों के, गले की बीमारियां नहीं होती, टॉन्सिल्स आदि बीमारियां नहीं होती हैं। भोजन करने के बाद कई लोग क्या करते हैं, दिमागी काम करने लग जाते हैं, बैठ गए और अपना दिमागी काम करने लगे ऑफिस में, और जो भी अपना दुकान पे व्यापारी लोग हैं अपना काम काज करने लग जाते हैं। उसमें क्या होता है, उनका दिमाग जो है खाना पचाने की तरफ नहीं, क्योंकि दिमाग का काम क्या है कि जो हमारे शरीर के अंदर कुछ ग्रंथियां हैं, उन ग्रंथियों को कब स्त्राव करना है ये दिमाग का काम होता है। वह संदेश नसें नाड़ियों के जरिए भेजती है, तब वो स्त्राव करती हैं, जिससे खाने का टाइम पे पाचन होता है। जब दिमाग को आपने किसी और चीज़ में उलझा दिया तो फिर तो पाचन होगा ही नहीं। और आज के समय में सौ में से, मैं खुद अगर पेशेंट देखता हूँ ना, सौ में से नब्बे पेशेंट मुझे पेट के नज़र आते हैं, नब्बे से भी ज़्यादा कह सकते हैं। और हम मजबूर होते हैं कि उनको वो बीमारी ठीक है उनकी जो लेके आते हैं वो बीमारी तो है ही है, उसका इलाज करना पड़ता है। मगर हमारे आयुर्वेद में क्या होता है कि अगर आपका पेट ठीक नहीं है तो आप किसी भी बीमारी को जड़ से ठीक कर ही नहीं सकते। आज के समय में एलोपैथिक ने भी ये माना है, एलोपैथिक ने भी ये माना है कि हम पेट को ठीक रखेंगे तभी अन्य बीमारियों को साथ में हम दूर कर सकेंगे। तो वो भी अब कोई भी बीमारी की आप दवाई लेने जाएंगे, एंटीबायोटिक के साथ पेट की दवाई ज़रूर देते हैं, क्योंकि उनके साइड इफ़ेक्ट ना हो सके, डाइजेशन अच्छे से हो सके और रोगी पूर्ण रूप से स्वस्थ हो सके। वो अलग बात है कि कुछ पेशेंट ऐसे होते हैं कि जी मुझे एसिड तो बनता नहीं, मुझे gas तो बनती नहीं, तो डॉक्टर ने ऐसे फालतू लिख दिया होगा, डॉक्टर अपनी कमाई के लिए कर रहा होगा, वो करते हैं ये ये दे दीजिए मेडिकल स्टोर वाले से पूछ के, बस ये मेडिसिन दे दीजिए, बस मेरा काम चल जाएगा। और उल्टा होता है उसका क्या नुकसान होता है, फ़ायदा नहीं होता। मतलब थोड़ा सा फ़ायदा, नुकसान ज़्यादा। क्या फ़ायदा इस फ़ायदे का? अब रही बात, हम टॉपिक में थे कि खाना खाने के बाद आराम करना चाहिए। आराम का मतलब ये नहीं कि सो जाना चाहिए। ख़ास तौर पे कहना चाहूँगा, खाना खाने के एक से दो घंटे के बाद ही कोशिश करें कि आप निद्रा लें। कहते हैं कि खाना खाने के एक पहर, एक पहर तीन घंटे का होता है, मतलब तीन घंटे अगर नहीं है आपके पास तो कम से कम दो घंटे, फिर भी आप बहुत ज़्यादा बिजी हैं तो एक घंटे तो कम से कम आप जागे रहें।
पैदल चलें, इतना नहीं बस पाँच मिनट, दस मिनट, पंद्रह मिनट पैदल चलना बहुत ज़रूरी है। खाना पच जाता है, बहुत मेहनत नहीं, बस पैदल चलना है, तो उससे आपका खाना पच जाता है और आप निरोग रहते हैं। कुछ लोग क्या करते हैं कि जो खाना खाने के बाद वो अपना कुछ च्युइंगम या सौंफ चबा लेते हैं। सौंफ तो ठीक है, च्युइंगम गलत है। च्युइंगम से क्या होता है, एक्स्ट्रा की एयर अंदर जाती है, जिससे कि gas प्रॉब्लम और बढ़ जाती है। सौंफ और गुड़ खाना बहुत स्वादिष्ट है, स्वादिष्ट भी होता है और खाना पचाने में मदद भी करता है। बहुत अच्छी बात है, इसमें कोई बुराई नहीं है। कुछ लोगों की क्या आदत होती है कि खाना खाया उसके बाद एक्सरसाइज कोई भारी काम करने लग जाते हैं, तो ये भी एक मुसीबत है। और हाँ, याद आ गया, ख़ास तौर पे कहूँगा जो जिम करते हैं या व्यायाम करते हैं वो क्या करते हैं जी, खाना खाने के बाद जिम करते हैं एक रात के समय, या मान लीजिए सुबह जिम करके आते हैं तुरंत बाद एकदम खाना खा लेते हैं, तो ये गलत माना जाता है। व्यायाम करने के बाद कम से कम आधा से एक घंटा शरीर को रेस्ट दें, उसके बाद ही किसी चीज़ का, किसी भी तरह का भोजन करें। आप पानी भी पीते ना, घूंट भर पानी पीजिए, पूरा पेट भर के पानी मत पीजिए जिससे कि आपका पेट बाहर निकल आए। भोजन भोजन हफ्ते में छः दिन करना चाहिए, एक दिन फल और सलाद पर रहना चाहिए, एक दिन उपवास टाइप में रहना चाहिए जिसमें कि हमें सिर्फ हरी चीज़ों का इस्तेमाल करना चाहिए, जैसे कि सलाद, अंकुरित अनाज और फल पे रहना चाहिए। इससे क्या होता है, पेट की पूरी तरह से शुद्धि हो जाती है। बहुत लोग करते हैं और भगवान की दया से वो स्वस्थ भी रहते हैं। भोजन में एक बात और ध्यान रखना चाहिए कि भोजन ज़्यादा कच्चा ना हो, ज़्यादा जल गया ना हो, बासी ना हो, बदबूदार ना हो, ख़राब तरीके से ना बनाया गया हो। इन बातों का भी ध्यान रखना चाहिए। बहुत अहम रखा जाता है, बहुत अहम माना जाता है, क्योंकि ख़राब चीज़ अगर हम डालेंगे तो और ज़्यादा हमारा पेट ख़राब हो जाएगा। कई लोग होता है ना कि यार फेंका जाएगा, इससे अच्छा खा ले, नहीं, वो आपके दुगने पैसे लगवा देगा। इसलिए आप कोशिश करें कि वो मत खाएं। भोजन, बहुत से लोग कहते हैं कि भोजन हमें कितने टाइम करना चाहिए। मैं आपको बताना चाहूँगा कि स्वस्थ रहने के लिए हमें भोजन छः से आठ घंटे के बीच में करना चाहिए। दिन में दो से तीन बार हम भोजन कर सकते हैं, मगर बीच में तीन घंटे के अंतर पे हमें कुछ हल्का सा खाना ज़रूर लेना चाहिए। हल्का खाने के रूप में सलाद हो गया सुबह के टाइम, शाम के टाइम हम थोड़े से मेवे का इस्तेमाल कर सकते हैं। मतलब इस तरह के कोई चीज़ हमें लेनी चाहिए। इससे क्या होता है कि अगर हम ज़्यादा समय खाली पेट रखते हैं ना, तो उससे क्या होता है कि हमारा पाचक रस जो है वो अपने समय के अनुसार स्राव होता है। तो स्राव होता है तो वो एसिड gas में बदल जाता है। अगर हम फिर भी ध्यान नहीं देते तो हमारे पित्त की थैली में पथरी की शिकायत हो जाती है। तो इसलिए ख़ास तौर पे हमें कुछ हल्का भारी खाना हमें दो से तीन बार खाना चाहिए, छः से आठ घंटे के अंतर पे। जैसे कि हम नाश्ता करते हैं, लंच करते हैं, डिनर करते हैं, ये अलग हो गया। लेकिन बीच में हम बीच में हम कुछ भी हल्का फुल्का, जैसे सुबह सलाद ले लें, शाम के टाइम हम फल फ्रूट ले लें, शाम के टाइम हम थोड़ा पनीर भी खा सकते हैं, या फिर हम थोड़े सूखे मेवे ले सकते हैं, कुछ भी हल्का फुल्का, ज़्यादा नहीं। तो इससे आप हमेशा स्वस्थ और ताकतवर बने रहेंगे। भोजन नियमित समय पर करना चाहिए। नियमित समय का मतलब है कि सुबह का भोजन आप सुबह ही करिए, दोपहर को नहीं। दोपहर का भोजन रात को नहीं, रात का भोजन अगले दिन सुबह नहीं, ये गलत हो जाएगा। आप सुबह, दोपहर, शाम आधे से एक घंटे का अंतर हो जाए चलेगा, लेकिन ज़्यादा अंतर नहीं होना चाहिए। अपना समय से खाने के लिए ही तो कमाते हैं आप, कुछ भी काम करते हैं तो खाने के लिए ही तो करते हैं, तो खाना अपने नियमित समय पर करिए। हमारे भारत की जलवायु को देख के कहते हैं कि बचपन में हमें तीन बार खाना खाना चाहिए, युवा अवस्था आने पे हमें दो बार खाना खाना चाहिए, वृद्ध अवस्था आने पे हमें एक बार खाना खाना चाहिए। मगर हमें बीच में हल्का फुल्का कुछ अन्य चीज़ ज़रूर लेनी चाहिए। इससे शरीर में कमज़ोरी भी नहीं आती और शरीर स्वस्थ भी बना रहता है। भोजन में इन्हीं बातों का ख़ास तौर पे कहूँगा, कई लोग कहते हैं कि जी खाना खाने के कितनी देर बाद हम पानी पिया करें। खाना खाने के हमें कम से कम एक घंटे बाद हम पानी पिए। खाना खाने से पहले हम आधे घंटे पहले पानी पी सकते हैं। हाँ, वो अलग बात है कि अगर आप मान लीजिए खाना खाने के साथ दूध लेना चाहते हैं, खाना खाने के साथ जैसे सुबह नाश्ते में आपने दूध ले लिया, कई लोग सुबह नाश्ते में दूध और दलिया या दूध रोटी का इस्तेमाल कर लेते हैं गुड़ डाल के, वो भी अच्छा माना जाता है। दोपहर को चावल, रोटी, दही, लस्सी इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, लस्सी पी सकते हैं खाने से ऊपर। रात के समय कोशिश करें कि खाना अपना समय से करें, दूध उसके कम से कम आधे घंटे बाद लें और सोने से कम से कम खाने में तीन घंटे का अंतर ज़रूर डालें ताकि आपका खाना पूरी तरह से पच सके।
अब पानी पूरे दिन में कितना पीना चाहिए? देखिए, वैसे तो 70 से 75% हमारे शरीर में पानी का अंश है, चाहे वो तरल रूप में ही रहता है, चाहे वो किसी भी रूप में रहे। तो आपने क्या करना है, एकदम बहुत गट गट करके 3-4 गिलास पानी एक साथ नहीं पीना है। इससे पाचन अग्नि मंद हो जाती है और पेट की बीमारियां शुरू हो जाती हैं। आपने 2 घंटे में 1 गिलास घूंट घूंट करके पानी पीना है, थोड़ी देर में पानी पीना, लेकिन घूंट घूंट करके। इससे क्या है, सारी सफाई भी हो जाएगी और पूरी तरह से मुंह बिल्कुल साफ रहेगा और जल्दी पच जाएगा और उसका क्या है, कोई साइड इफेक्ट भी नहीं होगा। ज़्यादा मात्रा में खाना खाने से या ज़्यादा मात्रा में पानी पीने से एकदम शरीर सुस्त पड़ जाता है और तरह-तरह के रोग उत्पन्न कर देता है। हम तो खाते हैं कि यार ज़्यादा खाएंगे, स्वाद खाना मिल जाता तो ज़्यादा खा लेते हैं, तो उससे वो हृदय की गति कम कर देता है, मस्तिष्क पे असर डालता है, डिप्रेशन वगैरह की समस्या उत्पन्न करता है, पेट की बीमारी बना देता है, गुर्दों की बीमारी बना देता है। तो ये सब नुकसानदायक है। कहने का मतलब हम ज़रूरत से ज़्यादा मात्रा में भी खाना खा लेते हैं ना, तो वो भी अंदर जाके खाना नहीं, यहाँ तक तो स्वाद होता है, इसके बाद फिर वो जहर बन जाता है। तो इसीलिए कोशिश करें खाने को उचित हिसाब से खाएं, विधि से खाएं, ताकि आप हमेशा निरोग बने रहें और ताकतवर बने रहें और सुंदर दिखें। आज के लिए इतना ही, अगली वीडियो में कुछ और लेके मिलता हूँ। धन्यवाद।